हलो फ्रेंड्स तो मैं आज सौरस्विंग आ गया हूं ग्रिकेटर शॉप जिरख पूर में वीडियो शूट करें जो कि हमारे आपने देखा इस तोर मौली में भी है पतना में भी है डैली में रिसेंटले भी ओपन किया और मैं जिरख पूर से वीडियो शूट करें तो आज ह सबसे ज़्यादा जो मैंने मौडल सेलेक्ट करके लिए उसकार लेए अपको दिखाने पीस हैं सारे सारे आज वह नासा हम गार खर सему करं residents करंगे और बास के बैट सबसे अच्छी बात यह रहती है कि डबल प्रेस रहता है विलो तो इसमें हार्ड प्रेस होट होती है तो इसमें आप देखेंगे को एजस की थिकनेस 42 41 mm 43 mm तक नहीं आएगी जो बाकी प्रेंट्स में आती है इसमें आपको रहेंगी 39 mm 40 mm तक की एजस हैंगी इसमें प्रेंग पैट्स में आपको ज्यादा टाइम बेट ना करके आपको बास के starting में शुरु करते हैं 5000 के विलो कैसी आती है 5000 का बैट की कैसी आता है वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो like जरूर करें सुब्सक्राइब करें और शेर जरूर करें तो मैं आपको पहले पांच आयर के मॉडल जो आता है जौब लट मॉडल है इसका बास जौब लेक दिखाता है पहले फेस कैसा है बैट का ग्रेंज की बात करें देखो अब यह बैट थोड़ा सा नीचे की रेंज का है सार्टिंग रेंज है तो उसमें थोड़ से ब्लैमिश आएंगे बट इसका परफॉर्मेंस पे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा अभी हमारे काफी बैट से हमने लास्ट टाइंग से काफी हमारे से इसका रेविव बहुत अच्छा है मैं काउंटर भी यहां पर लोग आते हैं तो यही बैट को ढूंटते ढूंटते आते हैं कि हमें यही वाला बैट चलिए अगर वो पहले लेके गए उनका बहुत अच्छा निगला है तो यह बैट का फेस पे मत जाएगी इसकी पिंक पर एक साउंड जो अच्छे बैट के होती हो साउंड देखी जबर्दस साउंड उसके बाद बास जॉब्रेट यह भी मॉर्डल जॉब्रेट है क्लीन फेस है ग्रेंज की बात करें ग्रेंज मैं लेंगे वन तो त्री इसकी फोर ग्रेंज का बैट आए और इसका फेस आप फुल बैट देख सकते हैं अब प्रॉफाइल की बात करें इसकी यह प्रॉफाइल रहने वाली है विट तो लोग प्रॉफाइल बैट रहेगा बैलन्स बहुत अच्छा बैलन्स ईसका और बॉल मेरी इससे दूर प्रॉफाइल है तो हम बॉल मेरे पास आगे वापस तो हम इसको यहाँ से अब मैं पिंग दिखाता हूं आपको इसका प्रॉफाइल उसके बाद नेक्स्ट मॉडल पर मालते हैं तो नेक्स्ट मॉडल रहेगा हमारा बास कलब आप देख सकते हैं क्लीन फेस बैट है रेट इन वाइट वूड रेड वूड इसमें ज्यादा है है वाइट वूड थोड़ी सी कम है 70-30 का रेशो है यह 1180 ग्रैम्स का बैट है मर्पी इसकी रहेगी 7800 प्रॉफाइल देख लेते हैं फुल प्रॉफाइल बैट है विदाउट एनी कंकेविंग कंकेविंग बिल्कुल कंकेविंग निया इसके उपर और सब्सक्रापिंग इसका पिंग देख सकते हैं जैसे यह देखते हैं तो हम नेक्स्ट मॉडल पर आते हैं तो नेक्स्ट मॉडल हमारेगा बास क्लब क्लब मॉडल रहेगा जिसके अंदर में आपको फेस दिखाता हूं इसका क्लीन फेस बैट है नीट और क्लीन ग्रेंस है इसकी रैड और वाइड वूड इसमें मिक्स है 70-30 का रेशो रहेगा इसमें प्रॉफाइल की बात करें फुल प्रॉफाइल बैट है विदाउट अनी कंकेविंग इसमें कंकेविंग बिल्कुल भी नहीं है थर्टी नाइन एंटी ग्राम्स इसका बेट है और सेवेंटी एट हेंड़ेट की मर्पी है मैं इसका पिंग दिखाता हूं आपको और सांड इसकी बता रही है बैट कैसा है जबर्दस बैट उसके बाद पास रेट्रो ब्लैक स्टिकर में आता है यह बिंटेज मॉडल है रेट्रो ब्लैक में आता है यह अब फेज देख सकते हैं कितना क्लीन बैट है अब मैंने आपको जितने बैट्स में दिखांगा है सारे फुल प्रोफाइल के बैट नहीं है यह इसकी प्रोफाइल रहने वाली है मिट टू लो प्रोफाइल बैट आई एजिस की बात करें थर्टी नाइम एम इसका एज़ है ट्वेंटी सेवन टू ट्वेंटी एडा मिसका टू रहेगा और वेट एलेवन एंटी ग्राम अभी इसका वेट जब पैक ओपन होगा इसका 15-10 ग्राम का वेट और कम होने वाला है लेट स्टेक अपिंग जबर्दस पिंग और इसकी मर्पी है थर्टीन थाउजंड यह भी सेम ब्लैक रेट्रों में है मॉडल यह ग्रेंज मैं जीए वन टू थरी फोर फाइज सेवन एट नाइन टैन ग्रेंज का बैट है एलेवन सेवेंटी सिक्स इसका वेट है फुल प्रफाइल बैट है और इसकी मर्पी थर्टीन थाउजंड और इसका पिंग दिखाता हूं कि बहुत बढ़िया पिंग है यह मैं पुराणी बोल यूज कर रहा हूं तो मैं कोई फोर्स नहीं लगा रहा हूं नेचरल बूट का जो बाउंस बैक आ रहा है यह वो चीज़ है उसके बाद सबसे ज्यादा मॉडल मार्केट में डिमांड है सबसे ज्यादा इस मॉडल की रहती है यह मॉडल आगया बाद विंटेज क्लासिक ग्लासिक श्टिकर आप देखेंगे ब्लू एक और उरंज क्रेपन धिक और इसका रेट्रों विंटेज क्लासिक की इसका मॉंडल नहीं रहेगा वंपाइर श्टिकर बैक साइड में है इसके ग्रेंच से आजरी वन टू प्रफाइल आप देख लिए फुल प्रफाइल यहां से देखेंगे विदाउट कंकेविंग बिल्कुल भी कंकेविंग नहीं है बैट पर और इसका पिंक जबदस्त तो नेक्स्ट मॉडल पर आते हैं तो नेक्स्ट मॉडल पर पास रहेगा रेट्रो विंटेज क्लासिक मॉडल नेम है सेम बैट सेम श्टिकर बट इसका वेट रहेगा 1160 ग्राम विद पैकिंग जब यह पैकिंग ओपन होजेगी जब आम सी 1160 45 पर आने वाला है 15 ग्राम की पैकिंग किसमें जाएगी फुल प्रफाइल बैट आई कोई कंकेविंग नहीं है देख सकते हैं और इसका शोल्टर से ही बैट यहां से उठता शुरू होता और यहां पर जाके भी को हाई स्पाइन आगी और यह मिट्टो लोग प्रफाइल में बैट आजएगा ऐजिस रहेंगी 40 mm कि इसकी एजिस हैं पिंग चेक कर लेकिए उसक जबर्दस्त पेंगा इसका जबर्दस्त उसके बाद नेक्स्ट मॉडल आ गया बास बोट ट्वेंटी क्लीन बैट 20-80 का इसका रेश्यू है रेड वूड 20 एचा बूड और 80% इसका रेड वाइट वूड है तो इसकी ग्रेंज देख लेते हैं 1234567 ग्रेंज का बैट फुल में बैट है 1195 का वेट है फुल प्रोफाइल हाई स्पाइन के साथ है यह ग्रेंड वन में बैट आता है इसके MRPA 28000 इसका पिंग देख लेते हैं गवारी और इस बैट का पिंग भी जबर्दस्त पिंग है इसका जैसे यह बैट है जैसे इसकी प्राइज है काफी बड़ी आ पेंगे इसका ढाइज इसमें काफी ढ कर सकते हैं आप हमें मैसेज कर सकते हैं हम आपको अधर मॉडल का भी फोटल पिक्टर शेयर करेंगे थैंक यू